वैसे भी कुछ लोग का कहना है कि और ते समझदार नहीं होती रही तरह यह सुनके तो मैं बड़ा दुख हुआ और फिर उनलोग को एंसर देखके भी बड़ा दुख हुआ तो आईए चलिए चलते हैं नीचे और देखते हैं कि इनमें कितना टैलेंट है आईए देख लीजे आप देखी रहे हैं कि इस तरह से मस्ती कर रही है सब तो आईए चलिए विघंड डाला जाए इस मस्ती के इसमें और हमारे बनारस को पहले क्या कहते थे मालू मैं आपको तो आप चलिए आपको हम एक क्शुन और जी चलिए एक रूम है जहां आप इंतर करते हो उल फोंदल है जिसके हाथ में केला है और एक कृश है जिसके हाथ में गाजर और एक पृच चत्म किता है उल्हे गिऑ और बतार यह समस्दार कौन है एक ए एक रूम है जिसमें आप इंटर करते हो और वहांपे एक खरगोश है लिए को हम हमीं से आए हैं लुट्र और समय का नाम करें यह कि वहाइट कर्षिकी नाम भालत हमें की सिर्म की समय के लिए वाला है तो इंतजार करिएगा बेट करिएगा आज में शुरुआत में बोल दे रही हूं कि लाइक शेयर करिए और हाँ बैल आइकन जरू क्लिक कर लीज़ेगा कि आप लोग मेरे 50K हो गए हैं सब्सक्राइबर्स लेकिन ब्यूज नहीं आ रहें बड़ी दिक्कत है भारतमा का देख नहीं ना क्या हो रहा है हमारे साथ पंचायद स्कैम हो रहा है तो आप लोग लाइक शेयर किया करिए और देखा करिए यार अच्छे लगत है हम हमें बहुत पसंद है हम तो आईए आप जो हिंदु लोग है वो भूलते जा रहे हैं चीजों को तो हमने का आज क्यों ना डिवीजन करा दिया जाए हमारे तो भूत रिवीजन होता था कुटाई होती थी उसके बादी जाम होता था लात खाते थे जिता खाते थे हमने का अब हम भी थोड़ा बहुत पूछ लेए तो इसलिए चलते हैं थोड़ा अपने सनात्मियों को आगे बढ़ाते हैं और यहां पर आज पूछते हैं थोड़े भगवान से रिलेटेट कोशन्स और कुछ मस्ती वरे भी होंगे इंटिजार करेगा आईए चलिए चला हो चली अब तो भाई यहां पर बड़ी सुन्दर पूछन पूछ जाए क्योंकि भाई पूछ के आए हैं घजब का एंसर दिया उन्होंने तो आहें बंढ़िए वाली यह अंसर देंगी दिए बताईए राम जी के भाई का नाम च्बराइए नहीं नहीं कह रहे हैं अच्छा एक और कोशन है ठीक है सबसे एक कमरा है जिसमें वहां पे एक खरगोष है जिसको हाथ में गाजन्व है और एक लची उसके हाथ में किया वह है वह भी सोने की है तो बताई यह सवस्दार कॉन है । उसमें से समझ Spr best हौन है आप एक कमरे में जा रहे हो उस कमरे में खरगोश है उसके हाथ में गाज़त एक इस उसके हाँ़ो त्क फेलि केला ए और एक है कुछ उसका प्रता हुए उसके हाथ में बॉन है हडी है जो कि सोने किह समझदार कौन है अरे और और कुछ सोचिए कुछ और सोचिए क्या हो सकता है सरा थे जया서कर और अरे आप क्यूं नहीं बॉल रही है बताईए कुछ इंटालिजेंट तो लग रही है बताईए कुछ ना बंदर भी नहीं कोई बताईए कौन होगा फिर सुनने जच्छा एक कमरा है जिसमें आप इंट्रि कर रही है वहाँ पे एक खरगोश है जिसके हाथ में गाजर है एक बंदर है जिसके हाथ में केला है और एक कुट्टा है हरे वहाँ क्या बात है लड़का समझा रहे किसका बच्चा आपका है अरे बात है इनके लिए अप्लॉस तो बनती ही है बहुत जादा और बड़ा ही प्यारा बच्चा है आरे बहुत अच्छा अंसर दिया आपने थैंक्य बाभी थैंक्यू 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 अरे एक बार का Si me ow represalush that लगाए बीन जाने किसे सकते तो आई चलिए चलते हैं आगे और आगे में भी मसाले कर्दसे का जिठा तो आब और आपको तो बताइए कैसा लगी हमारी काशी आपको पहले तो यह बताईए बहुत बढ़ी है बहुत अच्छा लगा है आप सब जी हम दिल्ली साइए अरे दिल्ली वाले दिल के सहर से आए हैं हमारे वाक्या बात है और बड़ी अच्छी स्माइल है इनकी कहां भागे जा रहे थे अच्छा जी टेस्ट करा था हमने वो खाया था है लिट्टी चोखा यहां पर अच्छा हां जुड़ों रहे हैं नहीं नहीं सब्सक्राइए बहुत बड़ी अलगा हमें और यहां का प्लब बहुत बढ़ा है अरे बावरी यह तो गलत किया आपने खिलाया नहीं है लोगों तो यहां पर मैं आपसे एक कोशन पूछना चाहते हूं चलिए कौन बताना चाहेगा अच्छा चंकर जी के पुत्र का नाम जनेस और कार्थिक है क्या बात है क्या बात है इधर उदर कोई लड़की है क्या उदर नहीं नाम बता रहे मैं लिखा हुआ है कार्थिक है वहां सामने की वहां पर एक हाँ लाद बात है तो अब चलिए आपको हम एक कुशन और पुछके चलिए एक रूम है जहां आप टेक करते हो वहां पर एक बंदरहे जिसके हात में केला है और एक खरत रूओं जिसके हाथ में बॉन है वह भी स्सोने की है तो पताए हे समिस्दार दो एक कम्रे में आप इंट्री करते हो वहाँ पे एक खरवोश और इक बंदर है जिसके हाथ में केल और एक कुत्तह है वहाँ जिसके हाथ में बोन है वो भी सोने की आ है समझदार कौन है जो आप आले में पर बारे क्लैप तो कर दीजी आजय आए जुआ और जो यहां जिखा एक कटने ल के फुर्फ और जिल की ढुटकर जंट की जिखल जाए और को जू आ जिए reward ओर दुआ को जाड यह डिया आप ने इस मतलु आपने गागया मतलों सोचा भी ने इस और तो यहां पर आया मज़ा और यहां पर लड़के भी दे बड़ा सच जच के आया हुए थे और जवाब उन्हें बड़ा बढ़िया दिया और दिल्ली वाले आये हैं वहाई हमारे काशी में और काशी का घूमने का मज़ा तो लेने ही है चाहिए सबको तो आईए और भी लोगो को डूनते हैं और थोड़ा सा परिशान करते हैं लेकिन और एक सेकेंड के अंदर उसने एंसर दे दिया मुझे बड़ा ही अच्छा लगा दिल्ली वाले समझदार होते हैं हमने आपको दिखाया बड़ा ही प्यारा द्रिश्य वहाँ पे और अब आती है बारी कुछ लोगो करते हैं और फिर दोगों को आईये चलते हैं नीचे और देखते हैं कि इन में कितना टैलेंट है आईये आप देखी रहें कि उसक्राइव से मस्ति कर रही है सब तो आइये चलिए विधंड डाला जाए इस मस्ति के वे तो मैंने आपको दिखाया उपर के नजारे वाक्या बात और क्या जवाब दिया था उन लोगों और अब यहां पे मिली हैं मुझे कुछ चुलबली सी लड़कियां उनसे भी कुछ कुछ अंसर होता है देखते हैं हमारी लड़कियां कितनी समझजार हैं आपको और जनरेशन से मिला दिया मैंने आज यह मत कहिए कि जोती जी आप सब्सक्राइब लगरें और हमारे बनारस को पहले क्या कहते हैं मालूम आपको इस पहले क्या के देशन है पूबी ने पता है जारी सुन्दर सुन्दर बन इनको पता है वही हमारे पक्तुट हमारे बनारस को सुन्दर बन खा जाता तो यह मेरी खासी नहीं रुक रही यह बड़ी गलत बात है आरे अरे हमारे अरे यह तो है उदर देखिए यहां पर बनाई जारी और बड़ी मस्तिके जारी अरे एक बार आप लोग खड़े क्यों नहीं हो जा रहे भाग क्यों रहे हैं क्या बात है अच्छा एक और कोशन है एक अच्छा एक कमरे जिसमें आप इंटर करते हो और वहां पर एक खरगोश है जिसके हाथ में गाजर है और एक बंदर है जिसके हाथ में केला है और एक कुट्टा है वहां पर जिसके हाथ में बोन है वो भी सोने की है तो बताएए समझदार कौन समझदार कौन है एक बंदर और बंदर क्यों कि वह अपना काम का चीज़ रखता है ना एक बंदर एकारी हाथ अचे आर खोर्गोशर हाथ में यार कुकुरों काई हाथ है जो पकड़ सकता है कुकुरों था मुख्रों था ना कोई नहीं है अच्छा फिर से एक बार सुनीजे एक बार ध्यान सुनीगा ना था एक रूम है जिसमें आप आदे एक खोर्गोश इसके हाथ में गाजर है एक बंदर है जिसके हाथ में केला है और एक कुझ्टा है जिसके अपने है वो भी सोने की है समझधार कौन है उस कमरे में हां मैं राइट वए और लगों देखें यह फूरा बात अब मत जाए कि और दिमाग होता है पता है देखा अभी यहीं करते हैं और वह बहुत अच्छा लगाऊगा अच्छा लगा नहीं होता है और लेना